दोस्तों पनौती शब्द सुना है आपने? तो पनौती शब्द का असली मतलब मुझे आज पता चला। मैं बिलीव नहीं करती थी कि ऐसा हो सकता है, लेकिन रियलिटी में ऐसा होता है कि कोई दिन आपके लिए इतना बेकार हो सकता है, मैंने कभी सोचा भी नहीं था। मैं थोड़े टाइम पहले घर से बहुत अच्छे मूड में निकली थी, आगे की वीडियो में आप जब भी देखेंगे कि मैं कितने अच्छे मूड में घर से निकली थी। मैं उसकी झलक दिखाती हूँ आपको, देखिए।
Hello दोस्तों, आज का ब्लॉग मैं स्टार्ट करती हूँ 12 बजे से और अभी मैं जा रही हूँ कहीं बाहर आ, किसी काम से जाना पड़ रहा है मुझे। वो आपको पता चल जाएगा कि मैं कहाँ जा रही हूँ और वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, हर किसी के लिए है, अभी तो फ़िलहाल मेरे लिए है क्योंकि मैं जा रही हूँ। तो चलिए आपको मैं ले चलती हूँ अपने साथ और मिलते हैं बाहर।
तो सडनली मेरे हस्बैंड का कॉल आया कि पूजा नागलोई मिलो और हम वैक्सीनेशन का सेकंड डोज है ना वो लगवा लेते हैं। मैंने कहा चलिए ठीक है, मैं आ रही हूँ नागलोई। और तुरंत मैं जल्दी जल्दी तैयार हुई और वैक्सीनेशन के लिए चल दी घर से, और ये मुझे नागलोई में मिल भी गए। तो फिर हम दोनों निकले भाई सफ़र पे। और वैक्सीनेशन सेंटर हमारे घर से अप्रॉक्स बाइक से 20 मिनट लगते हैं, ज़्यादा दूर भी नहीं था। 20 मिनट अगर आपको जाम नहीं मिलता है, ट्रैफिक नहीं मिलता है, तो आप 20 मिनट में ईज़िली पहुंच सकते हो। लेकिन जाम ने तो ऐसी लंका लगाई, मतलब ऐसा हमारा बुरा हाल किया कि मैं एक्सप्लेन भी नहीं कर पा रही हूँ। स्टार्टिंग हो गई थी बस दो मिनट से ही, और वहाँ से लेकर वैक्सीनेशन सेंटर तक पूरा जाम पड़ा था। और भाई सोने पे सुहागा तो ये हुआ कि बारिश भी हो गई। अभी तो मौसम इतना अच्छा लग रहा था, मैं जाते टाइम इतना खुश थी कि चलो धूप नहीं है, कितना अच्छा सुहाना सुहाना मौसम है, देखो कितना अच्छा लग रहा है। मैं आपको सीन में दिखा रही हूँ। मैं बहुत खुश थी कि चलो वैक्सीनेशन हो जाएगा, हमारा सेकंड डोज हो जाएगा, और मौसम भी साथ दे रहा है, धूप नहीं है, थोड़ा अच्छा लग रहा था। लेकिन जाम ने जो हमारी दशा करी और बारिश ने, आप देख सकते हैं मेरी शक्ल पे बारह बजे हुए हैं। और मैं बारिश की वीडियो इसीलिए नहीं बना पाई क्योंकि फ़ोन हमारा गीला हो जाता तो फिर कुछ, तो इसीलिए मैंने पर्स में रैप कर लिया था उसको और प्लोथीन में डाल के। और आप देखिए पीछे से जो महाशय जा रहे हैं उनके घुटने घुटने तक पानी है। तो मतलब ऐसी दुर्दशा हो गई बस एक घंटे की बारिश में, और एक घंटा हम बस ट्रैफिक में ही रहे। यस, ट्रैफिक में ही हम बस फंसे रहे। और देखो पानी ही पानी, मुझे तो लग रहा था जैसे नाव में बैठे हों और बस चले जा रहे हैं धीरे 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 धीरे। भगवान, मतलब ऐसा लग रहा था कि पनौती आज हमारी ख़त्म ही नहीं होगी। और आप देख सकते हैं कि कोई भी परेशान हो जाएगा ऐसी सिचुएशन में। बस गाड़ी को पैरों से चलाए जा रहे थे, इंजन स्टार्ट करने की क्या ज़रूरत ही लग रही थी, मतलब बस पैरों से धक्का दो और गाड़ी हमारी थोड़ी आगे घसक जा रही थी। सभी इतना परेशान थे।
एक इंडिविजुअल हम ही नहीं, हर कोई परेशान था। देख सकते हैं आप वीडियो में मतलब ऐसा लग रहा था जैसे कहीं बाँध टूट गया हो और पानी आ गया हो, लेकिन ये सिर्फ़ एक घंटे की बारिश का कमाल है। मतलब पानी फ्री में पियो दिल्ली वालों मतलब ऐसा सीन चल रहा था। और बस चले जा रहे थे, चले जा रहे थे और रास्ता था कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था।
मतलब इतना पानी सिर्फ बाढ़ में देखने को मिलता है तो बारिश का जो बाढ़ है ये जो हमारे सामने है पूरा भरा हुआ देख सकते हैं। और डर लग रहा था कि कहीं मैं बाइक से ना गिर जाऊँ और ये बोल भी रहे थे मोबाइल मत गिरा दियो आ, मतलब वीडियो बनाते बनाते। तो थोड़ा ध्यान केयरफुली मैं वीडियो भी बना रही थी क्योंकि ये व्लॉग मैं मिस नहीं करना चाह रही थी। आप लोगों के साथ शेयर करना था मुझे ये सारी चीज़ें कि, कि कैसे एक दिन मतलब आपके लिए बहुत कहते हैं ना सबसे अच्छा दिन हमारा ये गुज़रा। तो सबसे बेकार दिन जो होता है वो भी शेयर कर रही हूँ मैं आपके साथ। कितना ख़राब दिन भी बीत सकता है मतलब हर जगह बस इतना पानी था, मैं इतना मतलब परेशान हो गई थी, मन कर रहा था बस बाइक से उतर के पैदल चल लूँ इससे अच्छा। क्योंकि मतलब इतनी धीरे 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 जो पैदल थे ना वो हम हमसे आगे निकले जा रहे थे और हम बस आराम से गाड़ी से धीरे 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 और हर जगह मतलब दूर दूर तक बस मुझे पानी ही दिख रहा था। मेरे को लग नहीं रहा था कि रास्ता कंप्लीट हो, ख़त्म हो पाएगा। ऐसा लग रहा था कि मंजिल धीरे धीरे और दूर होती जा रही है, दूर होती जा रही है। लेकिन क्या कहते हैं, वो सुना होगा कि है ना, मूवी में ऐसी स्टोरीज़ होती हैं कि मतलब सडनली मतलब ऐसी ऐसी प्रॉब्लम सामने आती है, लेकिन नहीं, रियल लाइफ से ही जुड़ी होती हैं। वो आज मुझे पता चला है कि हाँ रियल लाइफ से ही जुड़ी कर मतलब स्टोरीज़ होती हैं, क्योंकि एक दिन में इतनी सारी पनौतियाँ, अभी तो दिन की शुरुआत हुई है हमारे साथ, तो इतना मतलब अजीब अजीब चीज़ हुई इस दिन, मैं क्या शेयर करूँ। अब हम रास्ता थोड़ा क्लियर मिला, पानी वानी थोड़ा ख़त्म हुआ तो गाड़ी थोड़ी धीरे धीरे चलने लगी, बढ़ी आगे। उसके बाद जब रोड साफ़ मिला, मैं थोड़ा मन में खुश भी थी कि चलो अब रास्ता क्लियर हो गया, अब हम जल्दी से वैक्सीनेशन सेंटर पहुंच जाएंगे। मतलब एक खुशी मन में अलग थी कि हाँ चलो अब टेंशन ख़त्म हुई। फाइनली एक डेढ़ दो डेढ़ घंटे दो घंटे बाद हमारे को रास्ता तो क्लियर मिला। और बारिश ने तो भिगा दिया था ऊपर से, मतलब हवा लग रही थी बाइक पे तो ठंड भी लग रही थी मुझे, तो मैंने दुपट्टे को रोल करके ओढ़ लिया था ताकि मतलब थोड़े तो वो रहे, लेकिन नहीं ठंड लग रही थी बाइक पे और आ, मतलब लग रही थी ठंड, अब क्या वो बोलूँ। लेकिन ये था कि चलो वैक्सीन आप भीग भी गए, इतनी सारी प्रॉब्लम भी फेस कर ली तो वैक्सीन लगवा ही लेते हैं। मन तो कर रहा था वापस भी चली जाऊँ, फिर कहा नहीं नहीं वापस कैसे जाएंगे, वापस नहीं जाना चाहिए। लेकिन एक और पनौती हो गई, हमारी बाइक की चेन टूट गई और फिर मे, आ, मेरे हस्बैंड अब चल दिए भाई बाइक का चेन जुड़वाने के लिए। मतलब अब मैं खड़ी खड़ी कंफ्यूज हो रही थी कि मैं उनके पीछे जाऊं क्या करूं, लेकिन फिर तभी मेरे को सडनली याद आया कि बारिश के कारण उन्होंने सारे पैसे मेरे पर्स में डलवा दिए हैं।
तो मैं भी उनके पीछे पीछे चल दी बाइक ठीक करवाने के लिए। तो थोड़ी दूरी पर वो तो शुक्र है कि पेट्रोल पंप के पास हमारी चेन टूटी थी बाइक की, तो हम इजीली है ना उसे मतलब ठीक करवा पाए, नहीं तो हमें धक्का मार के कहाँ कहाँ तक भटकना पड़ता। तो थोड़ा बहुत ये भी कह सकते कि भगवान साथ था जो पेट्रोल पंप के पास ही हमारी चेन टूटी, हमने वहाँ पे पेट्रोल भी भरवाया। फिर फिर चेन जल्दी ही ठीक हो गई, अप्रॉक्स दस पंद्रह मिनट में चेन ठीक कर दी भैया ने। Thank you भैया को। और फिर हम निकल दिए कि चलो फाइनली अब तो हम पहुँच जाएंगे। लेकिन हमने सोचा था कि चलो अब रास्ता क्लियर मिल जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। थोड़ी दूरी पर फिर हमें जाम वगैरह का सामना करना पड़ा और वहाँ पे एक फाटक भी था, फाटक पे भी पंद्रह बीस मिनट हमें रुकना पड़ गया। और लेकिन एक अच्छी बात थी कि वहाँ पे थोड़ी हरियाली हरियाली थी, अच्छा लग रहा था देखने में, पेड़ पौधे हर जगह था। लेकिन एम तो हमारा वही था कि वैक्सीनेशन सेंटर पे पहुँच जाए पहले जैसे तैसे। और मतलब इतना अगर आप कहीं जा रहे हो और इतनी सारी परेशानियाँ आपके सामने आ जाए ना, तो परेशान होकर मन में सोचते हैं कि इससे अच्छा तो हम आए ही ना होते। कई बार ऐसा भी मन में आ जाता है। लेकिन ये था कि चलो जो भी कुछ है, मैं आसपास के इन्वायरमेंट को इंजॉय भी कर रही थी, क्योंकि इतनी सारी हरियाली, मतलब अच्छा लगता है। ये सारी चीज़ें शहरों में देखने को नहीं मिलती। और जो ये वैक्सीनेशन सेंटर का एरिया था वो थोड़ा गांव के साइड पड़ जाता है, तो वहाँ पेड़ पौधे खेत वगैरह देखने में अच्छा लग रहा था। तो कहते नहीं है कि हर मुश्किल का सामना हंसते मुस्कुराते करना चाहिए। तो बस हम पहुंच गए वैक्सीनेशन सेंटर पे और मैं वेट करने लग गई कि चलो अब मेरा नंबर कब आएगा। तो इंतज़ार करते करते फाइनली फिर हमारा भी नंबर आया। वहाँ पे एक सर बैठे थे ऑफिसर, और वो हर किसी का पहले आईडी वेरीफाई करके फिर नंबर में हमें आगे भेज भेजा गया हमारे से ओटीपी वगैरह लेकर। देन उसके बाद फिर लाइन आई वैक्सीनेशन का। वैक्सीनेशन की पिक मैं क्लिक नहीं कर पाई बिकॉज़ वहाँ पे इतनी मतलब इतनी जल्दी जल्दी वैक्सीनेशन हो रहा था कि पिक क्लिक नहीं कर पाए। अब इनका नंबर आ गया तो ये अपना शर्ट वर्ट खोलने लग गए, तो इनको थोड़ा टाइम लगा, तो उन्होंने पहले मेरे को ही इंजेक्शन वैक्सीनेशन वैक्सीन दे दी। और आफ्टर वैक्सीनेशन उन्होंने मुझे एक जूस का बॉटल दिया और देन एक पानी की बोतल भी दी कि आप पहले रेस्ट करें। देखिए यहाँ पे इंजेक्शन लगा था, बड़ा दर्द होता है, मतलब मेरे को बचपन से है ना एक फ़ोबिया टाइप में है कि इंजेक्शन से मुझे बहुत डर लगता है। और जैसे तैसे बस इन्होंने कहा कि ओके वैक्सीनेशन करवाना चाहिए हम सबको, तो इसीलिए थम्स अप कर रहे हैं ये। और फिर जल्दी से मतलब आधा घंटा में वहाँ रोका गया कि नहीं क्या रिएक्शन होता है वैक्सीनेशन के बाद। तो फिर हम चल दिए घर की तरफ। मैंने सोचा पानी कम हो जाएगा, चलो घर की तरफ, मतलब अब तो आए हुए बारिश हुए अप्रॉक्स तीन घंटे से ऊपर हो गया है, क्योंकि एक डेढ़ घंटा हम वैक्सीनेशन सेंटर पे भी रहे थे, तो मतलब हो गया, काफ़ी टाइम हो गया, तो पानी कुछ तो कम हो जाएगा। लेकिन सारे अंदाज़े गलत निकले मेरे, पानी ज्यों का त्यों था, क्योंकि मतलब पानी निकलने की कहीं जगह ही नहीं है।
कहाँ पानी निकले? तो फिर वही प्रॉब्लम रही, हर जगह रोड पर पानी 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 पानी। मतलब मैंने इतना पानी कभी नहीं देखा था, वो भी बाढ़ वगैरह कभी गाँव में इतना रही नहीं तो इतना देखा नहीं है बाढ़ वाड़ का सीन। लेकिन अब बिल्कुल शाम हो चुकी थी और वैक्सीनेशन सेंटर पे हम पहुँचे थे साढ़े चार चार बजे, जो कि मैं घर से निकली थी बारह बजे। और वैक्सीनेशन सेंटर से फिर मतलब अभी जो मैं अभी खड़ी हूँ ये पानी में, यहाँ पे बज रहे हैं साढ़े पाँच। मैं साढ़े पाँच पाँच बज रहे थे जब मैं यहाँ पे थी और मेरी ऐसी मतलब मन हो रहा था कि मैं रो दूँगी। मतलब बहुत परेशान हो गई थी, मन कर रहा था कि बस उतर जाऊँ और बस पैदल चली जाऊँ, इससे अच्छा तो।
और आफ्टर वैक्सीनेशन मुझे थोड़ा थोड़ा फ़ीवर भी आ जाता है। फ़र्स्ट डोज़ में भी मुझे फ़ीवर आया था तो सेकंड डोज़ में भी मुझे फ़ीवर जैसा फ़ील हो रहा था। और बस पानी का और बारिश में वैसे ही भीग गई थी तो मतलब फाइनल था कि बुखार शायद मुझे आ जाएगा, लेकिन कोई बात नहीं, वैक्सीनेशन आफ्टर वैक्सीनेशन ऐसा होता है तो उसके लिए मैं रेडी थी। लेकिन मतलब ये घर भी तो पहुंचूँ, ऐसा लग रहा था घर ही नहीं पहुंच पाऊँगी। थक गई थी बाइक पे बैठे बैठे और रोने जैसा भी मन हो गया था। और बस अब मेरी वीडियो आप देख के समझ ही सकते हैं मैं कितनी परेशान हूँ और पानी वगैरह, मेरा तो मुँह लग रहा था मैं रो दूँगी। लेकिन चलिए अब जो भी हुआ, वैक्सीनेशन हो गई, दिन ख़त्म हुआ, लेकिन बस घर पहुँच जाऊँ तो सब कुछ अच्छा हो जाए। बस ये था कि घर जाके बस रेस्ट कर लूँ और मैं ऐसी सिचुएशन में नहीं थी कि घर जाने के बाद मैं कुछ कर भी पाऊँ। सबसे पहले था कि बस मैं नाश्ता करके घर से निकली थी और ऐसी सिचुएशन में हम कहीं कुछ खा भी नहीं पाए क्योंकि बाइक पे ही हमारी इतनी सुबह से लेकर शाम हो गई और ख़त्म ही नहीं हुआ दिन, तो फिर कहीं हम रुके कुछ खा भी नहीं पाए। और मेरी व्लॉग अभी तक आपने देखी लास्ट तक और आ, मेरी जो सिचुएशन है वो भी देखा और मेरे व्लॉग में कंटिन्यू होने के लिए, मेरे को देखने के लिए थैंक यू वेरी मच. और मिलते हैं हम नेक्स्ट व्लॉग में और tata bye bye, take care yourself, bye दोस्तों।